अमीर सौतेली बेटी ने खाया गरीब माँ बाप के घर खाना। अमीर निशा अपने गोल से बेड पर सो रही थी कि तभी उसका अलार्म बजता है, जिसे वो बंद करके गाने चलाकर डांस करने लगती है। उसके तेज म्यूजिक चलाने से हॉल में बैठे उसके अमीर माँ बाप माया और राजवीर मैगजीन पढ़ते हुए कहते हैं,
लीजिए, आपकी बेटी जग गई है, रोज उठकर म्यूजिक चलाकर नाचना शुरू कर देती है।
मेरी बेटी को कुछ मत बोलो तुम, you know ना, डांस उसकी हॉबी है।
आपने ही तो उसे अपने सर पर चढ़ाया है। मैं उसे बुलाकर लाती हूँ ब्रेकफास्ट के लिए। महारानी है ना, बिना बुलाए नीचे थोड़ी ना आएंगी।
हाँ, मेरी प्रिंसेस है वो। ये कहते ही माया अपनी बेटी को बुलाने जाती है।
बेटा कम, जस्सी एट ओ क्लॉक हो रहा है, ब्रेकफास्ट के लिए नीचे आ जाओ। ओके मॉम, लेकिन मैं आज ब्रेकफास्ट में पनीर के पराठे और सैंडविच खाऊंगी। ओके, बन जाएगा।
इतना कहते ही माया उसके लिए नौकरों से कहकर उसका फेवरेट ब्रेकफास्ट बनवा देती है, जिसके बाद तीनों एक बड़ी सी डाइनिंग टेबल पर ब्रेकफास्ट करते हैं। राजवीर एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था, इसलिए वो शहर का सबसे अमीर व्यक्ति था। निशा में उसकी जान बसती थी, वो उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता था। अमीर माँ बाप के प्यार ने उसे घमंडी भी बना दिया था। वो एक मॉडल एक्टर थी। वो अच्छी अच्छी आउटसाइड जगह जाकर मैगजीन्स के लिए फोटोशूट किया करती थी। ऐसे ही एक दिन फोटोशूट के लिए वो जंगल सफारी क्रू मेंबर्स के साथ आई थी, जहां उसकी असिस्टेंट मीना निशा को कहती है,
मैम, आप इस बाउंड्री एरिया से ज़्यादा आगे मत जाइएगा, सर ने मना किया है क्योंकि यहाँ जंगल सेफ नहीं है, वाइल्ड एनिमल हैं। Okay okay, I got it. Okay ma'am, अपने कॉस्ट्यूम पहन लीजिए, फिर शूट स्टार्ट होगा। You have only fifteen minutes.
ये सुनकर निशा शूट के लिए तैयार हो जाती है और फिर फोटोशूट करती है। पिंजरे में रखे बंदर और हाथी को खिलाते हुए दो दिन में उनका शूट खत्म हो जाता है।
फाइनली आज मैं अपने घर जाऊंगी, लेकिन यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है। सुनो मीना, मैं कुछ सेल्फी लेकर आती हूँ, तुम चलो। ओके मैम, जल्दी करना।
निशा वहां की खूबसूरत जगह की सेल्फी लेती है, लेकिन उसके ग्रुप में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, जिस वजह से वो निशा को छोड़कर चले जाते हैं। जब निशा को ये बात पता चलती है तो वो बहुत परेशान होती है और जंगल में भटकते भटकते कहती है,
ओ गॉड, अब मैं क्या करूँ? मैं तो यहाँ पर अकेली रह गई। मॉम ने कहा था यहाँ पर वाइल्ड एनिमल्स हैं, मुझे बच कर रहना चाहिए। मॉम को कॉल करती हूँ और अपने ग्रुप को। ओ नो, मेरा तो फोन ही डेड हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, मुझे बहुत डर लग रहा है।
निशा जंगल में चलती रहती है, तभी एक शेर उसके सामने आता है।
<laughs> भगवान, शेर, ये तो कोई भी नहीं है, इतना खूंखार शेर है। कहीं इसने मुझे मार दिया तो अब मैं क्या करूंगी? मुझे घर जाना है। Somebody help!
शेर खूंखार नजरों से निशा के करीब बढ़ता है, तभी दो बूढ़े पति पत्नी आकर उस खूंखार शेर के ऊपर एक विषैला फल डाल देते हैं, जिससे वो बेहोश हो जाता है। तभी वो दोनों कहते हैं,
चलो बेटा, जल्दी करो, चलो यहाँ से।
बेटा जल्दी करो, वो शेर कुछ देर के लिए ही बेहोश हुआ है। तुम नहीं गई तो हम तीनों में से वो किसी को नहीं छोड़ेगा।
हाँ हाँ चलती हूँ चलती हूँ।
ऐसा कहकर वो दोनों बूढ़े व्यक्ति निशा को अपनी झोपड़पट्टी में ले आते हैं, जो जंगल से बाहर की तरफ थी। तभी सुनंदा उसे पानी लाकर देती है, जिसे वो पी लेती है। फिर वो निशा के सिर पर हाथ रखकर कहती है,
अरे बेटा, तुम यहाँ अकेले जंगल में क्या कर रही थी? ओफो, अपना हाथ हटाइए, ज्यादा मेरे करीब आने की कोशिश मत कीजिए। आपकी बात मानकर यहाँ क्या आ गई, आप तो करीब ही आ गए मेरे। और यहाँ मैं घूमने नहीं, अपने काम फोटो शूट करने ग्रुप के साथ आई थी, लेकिन गलती से यहाँ रह गई। वो कितनी गर्मी हो रही है, अब मैं कहाँ रहूंगी?
अरे बेटा तुम बेफिक्र होकर रहो, रहने को तो हमारे पास ये झोपड़ी ही है। जब तक तुम्हारे कोई सगे संबंधी नहीं आ जाते तब तक तुम यहाँ रह लो, सुरक्षित हो बेटा।
हम्म, भूख लग रही है मुझे, कुछ खाने को है क्या?
हाँ हाँ बेटा, सुनंदा ने दाल भात बनाई है।
ओहो, दाल भात, पता नहीं अब मुझे इस गरीब खाने में कैसा कैसा खाना खाना पड़ेगा, मजबूरी है। कोई नहीं, ले आओ।
निशा हाथ मुंह धोकर फिर जमीन पर बैठकर खाना खाती है, जहां किशोर उसकी हवा करता है। निशा को देखकर सुनंदा की आंखें भर आती हैं और वो धीमे से कहती है,
अजी सुनते हो, देखो तो कितनी प्यारी बच्ची है। अगर आज हमारी बेटी होती तो इसकी जितनी ही होती।
बिल्कुल ठीक कहती हो तुम,
अरे वाह, ये खाना तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा खाना है। क्या मुझे और मिल सकता है? भूख लग रही है। हाँ हाँ बेटा, ले लो। अरे बेटा, तुम्हारा नाम क्या है? आ, मेरा नाम निशा है। वैसे आप अकेले रहते हो? बस मतलब आपके कोई बच्चे वगैरह नहीं है?
बड़ा प्यारा नाम है।
निशा बेटी मेरी एक बेटी थी, आज बड़ी होती तो तुम्हारे जितनी होती। दरअसल कुछ साल पहले हमारे गांव में एक बहुत भयंकर बाढ़ आई थी, जिसने सब कुछ तहस नहस कर दिया और मेरी पांच साल की बेटी मुझसे दूर हो गई। वो है या नहीं ये भी हम नहीं जानते।
आज होती तो हमारी छोटी सी जिंदगी में अपनी बेटी को बहुत लाड प्यार करते। हम दोनों उसे गले लगाने के लिए बहुत तरसते हैं।
आप चिंता मत कीजिए, आपकी बेटी जहां भी होगी खुश होगी।
रात हो जाती है, वो वहां सोने की कोशिश करती है। नींद न आने पर उन पर अपनी अमीरी घमंडी झाड़ने लगती है। फिर सुनंदा उसे गोद में सिर रखने को कहती है, जहां उसे बहुत अच्छी नींद आ जाती है। फिर वो उन दोनों से प्यार से बातें करती है। तीन दिन में ही वो घुल मिल जाती है। फिर उसके माता पिता गाड़ी में बैठे हुए उसे ढूंढते हुए आते हैं तो गले लगकर माया कहती है,
निशा मेरी बच्ची, कैसी है तू? पता है हमें तेरी कितनी याद आई। मेरे क्रू ने बताया कि तुम लास्ट टाइम, याद है, इसलिए हम यहाँ आ गए तुम्हें लेने। Thank you mom, आप आ गई। इन लोगों ने मेरा बहुत अच्छे से ध्यान रखा, मेरी जान बचाई। अच्छा अंकल आंटी, अब मुझे जाना होगा।
हाँ हाँ बेटी, अपना ख्याल रखना।
शुक्रिया, आपने हमारी बच्ची का ख्याल रखा, कैसे धन्यवाद करें आपका। अरे ऐसा मत बोलिए, हमने अपनी बेटी समझकर ख्याल रखा उसका। इस तरह निशा अपने माँ बाप के साथ गाड़ी में बैठकर वापस अपने बड़े से घर में पहुंच जाती है। वहीं बूढ़े माँ बाप निशा के जाने से बहुत उदास हैं। तो वहीं निशा को शानो शौकत पैसे उसे रास नहीं आता, ना ही मखमल के गद्दे पर नींद आती है। तो वो उठकर कहती है,
यहाँ पर आने के बाद मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। जो दिन मैंने वहां बिताए हैं कितना अच्छा था। वो लोग मुझे अपने से अलग कर रहे थे। उनके हाथ का खाना खाकर भी बहुत अच्छा लग रहा था, पर यहाँ कुछ अच्छा नहीं लग रहा। पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। ओ गॉड, लेट हो जाएगा। ओहो, आज के शूट के लिए मैं मॉम की साड़ी पहनूंगी।
वो माया के कवर्ड से साड़ी निकालती है तो एक लॉकेट बाहर निकलता है, जिसे वो अपनी माँ से पूछती है।
माँ, ये किसका लॉकेट है? आज तक तो मैंने आपके पास नहीं देखा, बताइए। ये तूने क्यों निकाला? मुझे वापस कर। अरे अरे माँ, आप ऐसे क्यों घबरा रही हो? बताइए, आप मुझसे क्या छुपा रही हैं? बेटा, दरअसल वो तेरा ही लॉकेट है जो तेरे गले में डला हुआ मुझे मिला था। दरअसल तू हमारी औलाद नहीं है, हमें तू एक बाढ़ में मिली थी। आज तक हम ये लॉकेट नहीं खोल पाए। क्या बाढ़ में?
ये बात सुनकर जब निशा लॉकेट खोलती है तो उसे सुनंदा और किशोर की उसके साथ बचपन की फोटो मिलती है। ये देखकर निशा के सामने सब कुछ दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है कि वो एक गरीब घर की बेटी है।
माँ, आपको पता है ये वही हैं जिन्होंने मेरी जान बचाई उस जंगल में। पता है वो मुझे कितना याद कर रहे थे। मैंने उनकी आंखों में अपने लिए तड़प देखी है। जब उन्हें पता चलेगा कि मैं जिंदा हूँ, वो कितना खुश हो जाएंगे। माँ, मैं उनके पास जा रही हूँ।
जा बेटा, हम तुझे नहीं रोकेंगे, तुझ पर सबसे ज्यादा हक उनका है।
हाँ मम्मी पापा, पर मैं वापस आऊंगी।
निशा कार चलाकर अपने बूढ़े माँ बाप के पास जाती है और उन्हें वो लॉकेट दिखाती है। सारी सच्चाई सुनने के बाद दोनों की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो निशा को गले लगा लेते हैं।
देखिए, हमारी बेटी मिल गई।
हम बहुत खुश हैं, हमें हमारी बेटी वापस मिल गई।
मम्मी पापा, अब मैं आपको छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी। भगवान ने मुझे दो दो मम्मी पापा दिए हैं। चलिए मेरे साथ। पर बेटा, हम खुददार इंसान हैं, वहां नहीं रहेंगे। माँ, आप वो एक आशियाना बना लेना जहां मैं आपके साथ भी रहूंगी और उनके साथ भी।
ठीक है बेटा।
बहुत भूख लग रही है, क्या आप दोबारा वही दाल भात अपने हाथों से खिलाओगी आज? हाँ मेरी बच्ची।
तभी सुनंदा उसे अपने हाथ से खाना बनाकर खिलाती है, फिर उन्हें अपने साथ शहर ले जाती है, जहां वो अपने दोनों माता पिता के साथ खुशी खुशी रहती है। इस तरह अमीर सौतेली बेटी अपने गरीब माँ बाप के घर का खाना खाकर बहुत खुश होती है।
बहुत गर्मी लग रही है, जल्दी से सब खाना खा लेंगे तो लास्ट में मैं भी खाना खा लूंगी। अरे बहू, जरा मटके का पानी तो लेकर आ, प्यास लग रही है। आई माँ जी। अपनी सास कलावती की आवाज़ सुनकर संध्या उसे मटके में से पानी निकाल कर देने जाती है। दरअसल वो मध्यम वर्ग के लोग थे। उनके पास गर्मी से लड़ने के लिए न मॉडर्न जमाने का फ्रिज था न ही ए सी, इसलिए वो सब मटके का पानी पीते थे। कुछ देर बाद सब खाना खा लेते हैं। अचानक से घर पर मेहमान आ जाते हैं तो वो कहते हैं,
अरे बड़ी गर्मी हो रही है कलावती बहन, जरा बहू को बोलो कुछ ठंडा शरबत लेकर आएगी। तुम्हारे घर का पंखा भी मरा मरा सा चल रहा है।
हाँ भाभी। बिल्कुल बिल्कुल, अभी कहती हूँ। अरे संध्या बहू, जल्दी से शरबत लेकर आ। कलावती की आवाज़ सुनते ही संध्या उनके सामने मटके के पानी का बना शरबत ले आती है, जिसे पीकर वो कहते हैं,
ओहो बहना, ऐसे तुम शरबत कहती हो? हाँ जरा पी कर देखना, इसमें तो बर्फ भी नहीं डाल रखी।
अरे बहू, तुझे ठीक से शरबत बनाना भी नहीं आता क्या? ऐसी बात नहीं है बुआ जी, फूफा जी, वो घर में फ्रिज नहीं है तो बर्फ कैसे डालती, इसीलिए मटके के पानी का शरबत बनाया है, वो भी तो ठंडा है।
अरे इतने ठंडे से क्या होता है, बाहर देख कितनी गर्मी हो रही है। कलावती कैसी बहू से शादी करवा दी तूने हमारे बेटे की। दहेज में एक सामान नहीं लाई, सस्ता सा कूलर भी नहीं लाई, फ्रिज के लिए तो क्या ही कहे।
अरे भैया, मैंने इसकी माँ से बोला था, पर ये लोग इतने गरीब निकले, फिर मैं रिश्ता तोड़ नहीं सकती थी, क्या करूं, करवानी पड़ी मेरे सौरभ की शादी इस गरीब मनहूस से। अच्छा भाभी जी प्रणाम, अब हम चलते हैं, घर पर बहू बुला रही है, वहीं जाकर फ्रिज का ठंडा पानी और आइसक्रीम खाएंगे। ये कहकर दोनों चले जाते हैं। तभी गुस्से से कलावती अपनी बहू से कहती है, हो गए तेरे दिल के अरमान पूरे, सुनवा लिया मेरे नंद नंदोई से मुझे, हमेशा बाल की खाल निकालते हैं, लेकिन इस बार तो मेरे मुंह पर तेरी बात कहकर चले गए। इतना बोला था तेरी माँ को कि मेरी नाक बचाने के लिए दहेज में दो सामान, अरे कुछ नहीं तो एक फ्रिज दे दे, लेकिन नहीं, अगर तेरे दहेज में एक फ्रिज आ जाता तो क्या जाता। माँ जी, आप तो जानती हैं बाबा ने जितना भी कमाया था वो मेरी शादी में लगा दिया। अब उनकी ताकत नहीं थी वो आपका बोला हुआ दहेज भी जुटा पाए। आपने भी तो हाँ कर दी थी। हाँ हाँ, अब तो सारा इल्जाम मेरे माथे मढ़ दे। मैं तो अपने छोटे बेटे सौरभ की शादी ऐसी लड़की से करवाऊंगी कि दहेज में फ्रिज लेकर आएगी। अब मुझसे और गर्मी नहीं झेली जाती।
अरे कलावती बस करो, बहू को कितना सुनाओगी, हद करती हो तुम भी। जा बहू, तू अपने कमरे में जा।
ये सुनकर संध्या अपने कमरे में चली जाती है, जहां वो सास की बात से परेशान होकर रोने लगती है। अब इसमें मेरा क्या कसूर? पता नहीं माँ जी मुझे बार बार क्यों बोलती रहती हैं। उन्हें समझना चाहिए, आखिर वो खुद भी एक गरीब परिवार से थी, लेकिन उन्हें मेरी मजबूरी समझ नहीं आती। खैर कोई बात नहीं।
कलावती की जलीकटी सुनकर संध्या अक्सर भूल जाया करती थी और घर के काम में मन लगाकर काम किया करती थी। गर्मी तो उसे भी परेशान करती थी, पर वो क्या करे। कुछ दिनों बाद छोटा बेटा सौरभ अपनी माँ को अपनी पसंद के बारे में बताता है और ये भी बताता है कि वो एक अमीर लड़की से शादी करना चाहता है। ये सुनकर और लड़की की फोटो देखकर कलावती और महेश तुरंत मान जाते हैं। अगले महीने में ही वो दोनों की शादी धूमधाम से करा देते हैं, जहां रागिनी दहेज में फ्रिज और एयर कंडीशनर लेकर आती है। ए सी तो रागिनी के कमरे में लगा था और फ्रिज रसोई में रखा था। अगले दिन जब गरीब जेठानी पसीने में तर होती है तो खाना बनाने के बाद फ्रिज खोलकर पानी की बोतल निकालती है। ये देखकर घमंडी देवरानी बोतल छीन कर कहती है, हम्म, आपकी हिम्मत कैसी हुई मुझसे बिना पूछे मेरे फ्रिज को छूने की? ये ठंडा पानी सिर्फ मेरे पति और माँ जी पापा जी के लिए है, आपके लिए नहीं। रागिनी, तुम ऐसे क्यों कह रही हो? क्या मुझसे कोई गलती हुई है? मेरी भी इच्छा है कि मैं फ्रिज का ठंडा पानी पीऊं। क्या है ना, बहुत गर्मी लग रही है खाना बनाने के बाद। अरे तो अपनी गर्मी मेरे फ्रिज का ठंडा पानी पीकर ही मिटाओगी क्या? आप जाकर नहा लो, अपने पंखे में बैठो, दोबारा फिर कभी मेरे फ्रिज को हाथ मत लगाना। ये सुनकर संध्या आंखों में आंसू लिए चली जाती है। दिन गुजरते हैं, घर के सभी लोग ठंडे ठंडे फ्रिज का पानी पीते हैं, आइसक्रीम जमा कर खाते हैं, पर ये सब संध्या को नसीब नहीं होता। सास को गर्मी लगती है तो वो अपनी बहू के कमरे में दोपहर में सो जाया करती थी और उसी की तारीफ भी करती थी। देखा बड़ी बहू, ये होती है बहू, कम से कम अपने दहेज में फ्रिज तो लेकर आई है। अब सब पानी पी रहे हैं और तू भी। <coughs> जी माँ जी। <coughs> अरे तुझे खांसी आ रही है, ये ले पानी पी ले। सास की ये कहते ही रागिनी तिरछी नजरों से अपनी जेठानी को देखती है तो वो कलावती को इनकार करते हुए कहती है, <coughs> नहीं नहीं माँ जी, मैं ठीक हूँ, मुझे फ्रिज का पानी पीने से और खांसी हो जाएगी। दरअसल मुझे मटके के पानी की ही आदत है। अरे जेठानी जी पी लीजिए, जरूरी थोड़ी है कि आप एक ही आदत बनाओगी। फ्रिज का पानी पियोगी तो मटके की आदत छूट जाएगी। बिल्कुल छोटी बहू, सही बोला, बाद में पी लूंगी, अभी तो मटके का ही चाहिए। ये बोलकर संध्या रसोई में जाकर मटके का पानी पीती है। ये बात कलावती को बहुत अजीब लगती है। वहीं दूसरी ओर रागिनी कलावती और घर वालों के सामने भी अच्छा बनने का नाटक करती है, लेकिन सबके पीठ पीछे वो जेठानी से उसके फ्रिज से दूर रहने को कहती है। अक्सर कलावती गर्मी झेलते हुए संध्या को देखती थी। फिर एक शाम गौरव थकाहारा ऑफिस से आता है।
अरे संध्या, जरा फ्रिज का ठंडा पानी लाना, बहुत प्यास लग रही है।
जी अभी लेकर आई।
संध्या अपने पति के लिए फ्रिज से पानी निकालती है तो रागिनी फिर से कहती है, आपको उस दिन मना किया था ना मैंने हम्म कि मेरे फ्रिज को हाथ मत लगाइए, मैं आपको पानी नहीं पीने दूंगी फिर। रागिनी, तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैं तुम्हारे जेठ जी के लिए पानी लेने आई हूँ, उन्हें तो दे दो, वो थक गए हैं। कोई जरूरत नहीं है, उन्हें भी मटके का पानी पिला दीजिए। ये मेरे दहेज में आया है फ्रिज, आपके नहीं। गरीब हो गरीब बनकर रहो, अमीर वाली चीजें मत पालो। रागिनी की कांटों भरी बात सुनकर संध्या फिर रोने लगती है और अपने पति को मटके का पानी लाकर देती है।
अरे संध्या, तुम मटके का पानी क्यों लाई हो, फ्रिज का क्यों नहीं?
अजी वो फ्रिज में अभी बोतल भर कर रखी है तो ठंडी नहीं हुई, इसे ठंडा पानी मटके का लगा तो मैं मटके का पानी ही लेकर आई हूँ आपके लिए।
ठीक है।
ये सब होता हुआ कलावती देख लेती है। उसे कुछ समझ नहीं आता तो वो दोनों बहू पर निगरानी रखती है। एक दिन रागिनी संध्या पर फिर से चिल्ला रही थी, सिर्फ इसीलिए कि वो फ्रिज के पास खड़ी थी। ये देखकर कलावती को सब कुछ समझ आ जाता है और वो संध्या के पास जाकर कहती है, अरे बहू, तो फ्रिज का पानी पीती है, अच्छा लगता है ना, ठंडा ठंडा? हाँ माँ जी, बहुत अच्छा लगता है, मटके से भी ज़्यादा फ्रिज का पानी अच्छा लगता है। अब तो मेरी आदत ही बदल गई। हाँ बहू, और कितना झूठ बोलेगी। माँ जी, आप क्या बोल रही हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। रागिनी बहू, जरा इधर आ, अब बताओ मुझे, तुम दोनों के बीच ये सब क्या चल रहा है? क्यों संध्या बहू, तू झूठ बोलती रही कि मैं फ्रिज का पानी पीती हूँ? फ्रिज का पानी बहुत अच्छा है। उस दिन गौरव फ्रिज का पानी पीना पिए रह गया था। बता रागिनी बहू, तू क्यों मेरे दोनों बड़े बेटे और बहू को पानी पीने नहीं देती है? ऐसे नहीं बोलोगी तुम? तभी कलावती मारने के लिए हंटर निकाल कर लाती है। वो रागिनी पर हंटर मारने की एक्टिंग करती है कि इतने में डर कर रागिनी बड़बड़ाने लगती है। आ, आ, मम्मा मम्मा माँ जी, मुझे मत मारिए, मैं सब कुछ बताती हूँ। दरअसल मैंने ही जेठानी जी से बोला था कि वो मेरे फ्रिज को हाथ ना लगाएं और पानी भी ना पिए, इसीलिए वो नहीं पीती हैं। उस दिन तो तू बड़ा फ्रिज का पानी पिला रही थी, दिखावा कर रही थी, हैं? जी माँ जी, जेठानी जी, दीदी, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे माफ कर दीजिए। बहू, अब भी तू बुत बनकर ही खड़ी रहेगी क्या? बड़ी बहू, अरे इतना भी सीधा नहीं होना चाहिए किसी को। क्या करूं माँ जी, कभी कभार मेरी अच्छाई मुझ पर हावी हो जाती है, पर जो हो गया सो हो गया, भूल जाइए। रागिनी, तुम्हें अपनी भूल का पछतावा हो गया है, यही काफी है। जेठानी जी, जब आप और जेठ जी मेरे फ्रिज का पानी पिएंगे और मेरे कमरे में भी आएंगे ए सी में बैठने, तभी मैं मानूंगी कि आपने मुझे माफ कर दिया। हाँ हाँ, कर दिया रागिनी, अब दोनों प्यार से मिलकर रहना। इस तरह कलावती की दोनों बहू में सुलह हो जाती है और वो प्यार से रहती हैं। साथ ही घर के सभी लोग फ्रिज का आनंद लेते हैं।